Hello my beautiful YouTube family, कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। सर्दियों का मौसम अब जाने वाला है, लिटरली ये कपकपाती ठंडी जा रही है और गर्मी का मौसम धीरे धीरे आ रही है। पता है फ्रेंड्स, ये पूरी ठंडी में, ये पूरी सर्दी में मैंने एक बार भी गाजर का हलवा नहीं बनाया। मैंने सोचा अब तो मौसम जा रहा है, ठीक है, अभी भी सीजनेबल गाजर मिल रहे हैं और सीजनेबल गाजर की खास बात ही होता है कि बहुत नेचुरली बहुत मीठे होते हैं। तो मैंने सोचा कि चलो जाते जाते ठंडी को गाजर का हलवा का स्वाद देते जाएं और साथ में मैं अपनी फैमिली को भी दिखाऊं कि गाजर और बीट का हलवा मैं कैसे बनाती हूँ। अब आप सोचोगे गाजर और बीट एक साथ क्यों, सिर्फ गाजर का क्यों नहीं या फिर सिर्फ बीट का क्यों नहीं? वो आपने सुना है ना कि अच्छे में अच्छा हो तो कितना अच्छा हो। तो हम सब जानते हैं कि गाजर विटामिन सी से भरपूर है और बीट तो हमारा खून बढ़ाने का काम करता ही है। तो क्यों ना विटामिन सी से अपनी स्किन को अच्छा कर लें और बीट को खाकर खून बढ़ा लें। तो जब विटामिन सी और खून हमारे शरीर में भरपूर रहेगा तो हम तो ऐसे ही ग्लो करेंगे ना। इसीलिए मैंने दोनों को मिला के गाजर बनाया है। ऐसे बना सकते हैं, मैं भी बनाती हूँ, सिर्फ गाजर का भी, कभी-कभी सिर्फ बीट का भी। तो दोनों का गाजर, गाजर मैंने लिया एक के जी और हाफ़ के जी मैंने लिया है बीट। आप बराबर भी ले सकते हो। दोनों को मिला के बनाने से ना आपका कलर ऐसा आएगा हलवे का, जैसे लगे लाल वाली जो गाजर होती है ना, बिल्कुल वही वाली आ, कलर आएगा। आपसे बातें कर कर के मैंने कितना काम कर लिया, गाजर बीट धो भी लिया, उसको अच्छे से उसके छिलके भी उतार लिए और उसके आगे पीछे की मुंडियाँ भी काट ली। यही होता है फैमिली से बात करके खाना बनाने का अपना ही एक मज़ा होता है। मैंने कुकर में कद्दूकस के बाद बीट और गाजर और एक कप दूध दे के मैंने इसमें दो सीटी लगाई है। दो सीटी से ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, ऐसे तो एक सीटी में हो जाएगा, पर मुझे लगा थोड़ा सा एक सीटी और लगा दूँ ताकि अच्छे से गल जाए। उसके बाद हमें सिर्फ इसे अच्छे से भूनने का काम बाकी रह जाएगा। मैंने कढ़ाई भी चढ़ा दी है और इसमें अच्छे से घी चार पाँच चम्मच डाला और बॉईल किया हुआ गाजर बीट को डाला और साथ में इसमें डाल देंगे यहीं पे हम दूध। ये हाफ़ के जी दूध है जिसे मैंने गर्म कर लिया था। अब इसे अच्छे से भुनना है, पकाना है। मैंने पंद्रह मिनट भूनने के बाद इसमें काजू और चीनी एक साथ डाल दिया। अब इसे फिर भूनेंगे। आपका गाजर का हलवा कितना टेस्टी होगा ये डिपेंड करता है कि आपने उसे कितना भुना है, कितने टेम्परेचर पे भुना है, भुनने में आपने कितना टाइम दिया है गाजर का हलवा का। जितना आप धीरे धीमी ताव पे, मैंने मीडियम ताव पे आप उसे भूनोगे टाइम लेके, स्वाद उतना ही बढ़ता है गाजर के हलवे का। पैंतालीस मिनट भूनने के बाद ऐसा गाजर का हलवा हुआ है और इसमें मैंने तीन चम्मच और घी डाले हैं बाद में।
अब इसे और करीब दस मिनट हमें भुनना है। दस मिनट नहीं, पाँच मिनट और इसे भुनेंगे। ऑलमोस्ट ये हो चुके हैं। आप देखो, मैं करची से घुमा रही हूँ तो एक साथ ये घूम रहे हैं, एक डो की तरह ये बन चुके हैं। इट मीन्स कि आपका हलवा गाजर का बिल्कुल तैयार है। और हलवे ने अपने घी भी छोड़ दिए हैं चारों तरफ से, आप देख रहे हो। अच्छा, आप लोग से एक बात मुझे पूछनी है, आपने भी मेरी तरह इंटरनेट पर बहुत वीडियो देखे होंगे जो ये बोलते हैं कि दस मिनट में गाजर का हलवा, क्या सही में दस मिनट में गाजर का हलवा बन सकता है? मैं कहती हूँ नहीं बन सकता है। मैं मानती हूँ मैंने कोई मास्टर शेफ़ नहीं जीता हुआ है या मैं किसी बड़े होटल में काम नहीं करती हूँ, लेकिन मैंने छब्बीस साल फैमिली के लिए खाना बनाया है, हर तरह का खाना बनाया है। गाजर का हलवा दस मिनट में नहीं बन सकता है। गाजर का हलवा का मतलब कि आपको कम से कम एक से डेढ़ घंटा आपको टाइम देना ही होगा, तभी वो टेस्टी हलवा बनता है। दस मिनट में एक कच्चा गाजर खा सकते हैं, ये हम कर सकते हैं। खैर, बात ही बात में मेरा हलवा भी बन गया। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक भी कीजिएगा, कमेंट और सुझाव ज़रूर दीजिएगा और अपनी फैमिली में ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you so much.